आज हम बनाएँगे उत्तर कर्नाटका और महाराष्ट्र की स्पेशल poli ki recipe, जिसे खास करके मकर Sankranti के लिए बनाया जाता है और ये खाने में बहुत ही delicious लगते हैं। हाय फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ज़ीनत और ZeenatintheKitchen में आप सबका welcome है। तो ये देखिए पोली बहुत ही delicious बनी है और इसके अंदर की जो स्टफिंग है इसमें बहुत ही हेल्दी चीज़ों का इस्तेमाल किया गया है। ये देखिए इसकी स्टफिंग। तो चलिए इस यम्मी सी poli ki recipe को बनाना देख लेते हैं। सबसे पहले हम तवा गर्म करेंगे और उसमें डालेंगे आधा कप मूंगफली। अब मूंगफली को अच्छी तरह हम भून लेंगे और इन्हें ठंडा करके इनके छिलके निकाल लेंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। तो मूंगफली भून चुके हैं, इन्हें मैं निकाल रही हूँ। अब इसी तवे पर हम डालेंगे आधा कप जितने काली तिल और इन्हें भी हल्का सा भून लेते हैं। और इसी में डालते हैं दो से तीन चम्मच भर के सफ़ेद वाली तिल। आप चाहे तो कोई एक तिल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, या तो सिर्फ काली तिल से बनाइए या तो सिर्फ सफ़ेद तिल से भी बना सकते हैं। मैं यहाँ पर दोनों तिल का इस्तेमाल कर रही हूँ। देखिए हमारे हेल्थ के लिए बहुत ही फायदेमंद होते हैं तिल। देखिए चटकने लगे हैं, इसलिए मैं इस पर एक ढक्कन रख रही हूँ। तो इसे स्लो फ्लेम पर ही भून लीजिए। तो भून कर हो चुके हैं, इन्हें निकाल लेते हैं। इसी में डालते हैं तीन चम्मच बेसन और बेसन को भी हल्का सा भून लेंगे। देखिए तवा बहुत गर्म हो चुका है और गैस की फ्लेम मैंने स्लो रखी है और बेसन जो है बहुत जल्दी से भून जाएगा। तो ये देखिए बेसन अच्छी तरह दो से तीन मिनट बाद ये भून चुका है। बस इतना सा ही हमें भून लेना है। बस इसे भी अब अलग निकाल लेते हैं। तो आइए अब इसके लिए आटा गूंद लेते हैं। एक परात में हम डालेंगे एक कप मैदा और उसी के साथ मैं एक कप गेहूं का आटा भी ले रही हूँ। आप सिर्फ मैदे के साथ या गेहूं के आटे के साथ भी इसे बना सकते हैं। और इसी में जो मैंने बेसन को भून कर रखा था उसे डाल लेते हैं। अब इनको अच्छी तरह मिक्स कर लेते हैं और इसी में डालते हैं आधा चम्मच जितना नमक। अब थोड़ा-थोड़ा करके पानी ऐड करेंगे और इसका अच्छे से एक डो बना लेंगे। जैसे हम चपाती के लिए गूंदते हैं बस उसी तरह इसे भी गूंद लीजिएगा। ध्यान रखिए कि ज़्यादा इसे पतला ना गूंदे। अब अच्छे से आटे को गूंद कर रख लेते हैं। तो ये देखिए वीडियो ज़्यादा लंबी हो जाएगी इसलिए मैंने वीडियो को शॉर्ट किया है। तो ये देखिए आटा मैंने गूंद कर रख लिया है।
अब जो है इसकी स्टफिंग बना लेते हैं। एक मिक्सर जार लेंगे और जो हमने सेंगदाने भून कर रखे थे, उनके छिलके मैंने निकाल लिए हैं। ये देखिए, इन्हें मिक्सर जार में डालकर पहले हम दरदरा पीस लेंगे। एकदम बारीक पाउडर मत कीजिएगा, क्योंकि हमें बाकी की चीज़ें भी इसमें डालकर पीसनी है। तो ये देखिए, पहले इस तरीके से दरदरा पीस लीजिए और फिर हम इसमें डालेंगे जो तिल भुंदी हुई थी, उसे डाल लेते हैं। तो दोनों तिल को मैं इसमें डाल रही हूँ। बस दो से तीन चम्मच जितनी तिल अलग रख लेंगे। अब इन्हें भी सेंगदानों के साथ पीस लेते हैं। तो ये देखिए, ये अच्छे से मिक्स हो चुके हैं। अब इसी में जो है हम डालेंगे गुड़। मैंने पौना कप गुड़ लिया है। अगर आप ज़्यादा मीठा खाते हैं तो एक कप ले सकते हैं, लेकिन ये बहुत ही ज़्यादा मीठा हो जाएगा। पौना कप या आधा कप गुड़ बहुत काफ़ी है इसके लिए। तो ये देखिए, अब मैंने गुड़ को भी डालकर इसमें अच्छी तरह पीस लिया है और ये इस तरह आपस में अच्छी तरह मिक्स हो चुके हैं इंग्रेडिएंट्स। अब इस स्टफिंग को एक डिश में अलग निकाल कर रख लेते हैं। फ्रेंड्स, मेरे चैनल पर गुड़ से बने चोंगे की recipe भी अपलोडेड है, उसे भी आप एक बार चेक कर लें, वो भी बहुत ही delicious बनते हैं। अब जो थोड़ी सी तिल मैंने अलग निकाल कर रखी थी, उसे मिक्सर जार में डालेंगे और उसी के साथ चार इलायची मैंने कूट कर डाल रही हूँ यहाँ, तो इसे भी पीस कर उसी स्टफिंग में मिक्स कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा और अगर आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर क्लिक करें ताकि आने वाले हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे।
अच्छी तरह मैंने मिक्स कर लिया है। अब ऐसा थोड़ा थोड़ा पोर्शन हाथों में लेंगे और एक मीडियम साइज़ के बॉल्स बनाकर रख लेंगे। तो ये देखिए इस तरह बहुत ही अच्छी तरह ये बॉल्स बन जाते हैं। ये देखिए बिल्कुल लड्डू की तरह लग रहे हैं। अब इसी तरह बचे हुए सारे स्टफिंग के लड्डू बनाकर रख लेते हैं। तो चलिए आटे को अब हल्का सा गूंद लेते हैं। अब आटे के मीडियम साइज़ के पेड़े बनाएंगे, न ज़्यादा बड़े न ज़्यादा छोटे। तो इस तरह अच्छे से मसल कर थोड़ा सा नरम कर लेंगे। और ये देखिए पेड़े इस साइज़ के मैंने बनाकर रख लिए हैं।
अब एक आटे का पेड़ा लेंगे और उसे सूखे आटे में डिप करेंगे और इस तरह छोटा सा इसका पहले पत्ता बेल लेंगे।
तो ये देखिए इस तरह बेल लेंगे और जो हमने स्टफिंग के बॉल्स बनाकर रख लिए हैं उसे एक बॉल को इसमें रखेंगे। अब इस आटे के पत्ते के किनारों को जो है ऐसे मिलाएँगे और हल्के हाथों से ऐसे प्रेस करते हुए इसे गोल गोल घुमाएँगे और इसकी एक पोटली तरह बनाएँगे और ऊपर जो एक्स्ट्रा आटा आएगा उसे निकाल कर रख लेते हैं। अब इसे हल्का सा प्रेस करेंगे और आटे में डिप करके आपको जिस साइज़ की पोली बनाने हैं उतना ही इसे बेलेंगे। ज़्यादा पतला भी नहीं बेलिएगा, नहीं तो जो है स्टफिंग बाहर निकलेगी। तो ये देखिए इस तरह हल्के हाथों से हम इसे बेलेंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आप इस पोली को पहली बार भी अगर ट्राई कर रहे हैं तो ये बहुत ही आसानी से और आराम से बन जाएँगे। आप इसे बना सकते हैं इस तरह। ये देखिए बिल्कुल भी फटेगी नहीं। तो ये देखिए इस साइज़ के मैंने बेल लिए हैं। देखिए ये पोली जो है बिल्कुल भी फटी नहीं है। अगर इसे मैं और बेलूँगी तो ये फट जाएगी। तो इतनी साइज़ की बराबर है ये देखिए। अब तवा गर्म करके इसे सेक लेते हैं। तो ये देखिए तवा भी गर्म हो चुका है। अब मैं पोली को इसके ऊपर डालकर सेक रही हूँ। देखिए हल्का सा गर्म होना चाहिए। देखिए बबल्स आने शुरू हुए हैं, तब हम पलट लेंगे। और याद रखिएगा चम्मच से जो है इसे ज़्यादा प्रेस मत कीजिएगा, नहीं तो ये फूलेगी नहीं। बस हल्के हाथों से प्रेस करते हुए ऐसे किनारों से थोड़ा सा तेल डालना है। तो ये देखिए ये अपने आप फूलने लगी है। तो ये देखिए बिल्कुल हल्के हाथों से मैं इसे प्रेस कर रही हूँ। अब एक बार पलट लेते हैं। तो आप देख सकेंगे ये अपने आप अब फूलने लगेगी। तो देखा ये कैसे आराम से फूल रही है, यानी कि पोली जो है बहुत अच्छी तरह अंदर भी सेक चुकी है। और इसमें जो हमने तिल को इस्तेमाल किया है ना फ्रेंड्स, ये हमारे हेल्थ के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है, चाहे वो काली तिल हो या फिर सफ़ेद तिल हो। अब जिसका हेमोग्लोबिन कम है वो काले तिल को ज़रूर इस्तेमाल करें और सफ़ेद तिल तो हमारे हड्डियों को मजबूत करने में बहुत ही मदद करती है। इस तिल को हम अलग अलग रेसिपीज़ में, जैसे कि ग्रेवीज में या फिर ब्रेड या फिर पराठे के ऊपर से गार्निशिंग के लिए या फिर इसे सलाद में भी डालकर यूज़ कर सकते हैं। तो ये देखिए ये अब बिल्कुल बनकर तैयार है पोली। इसे निकाल लेते हैं और बचे हुए सारे पोली को भी इसी तरह हम सेक लेते हैं। आप भी इसी तरह एक बार इस पोली को ज़रूर बनाकर ट्राई कीजिए फ्रेंड्स और कमेंट करके बताना ना भूलिएगा आपको कैसी लगी। तो ऐसे ही मज़ेदार और आसान रेसिपी के साथ मिलते हैं हम अगले वीडियो में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। Thanks for watching.